तो आज की हमारी इस क्लास में हम बात कर रहे हैं पिक्चर लुकअप। हम बताएंगे कि किस तरह से पिक्चर को लुकअप करेंगे। तो सबसे पहले आपके सामने मेरे पास एक data है। अब इस data को थोड़ा सा फॉर्मेट कर लेते हैं, क्योंकि इसको हमें पिक्चर के रूप में यूज करना है, तो इसको थोड़ा सा फॉर्मेट कर लेते हैं। और अच्छा दिखने के लिए हम कुछ चार्ट्स भी इसके अंदर बना लेते हैं। और चार्ट्स की अपनी अपनी फॉर्मेटिंग्स है जो कि हम ले लेते हैं। सेम मैं यहाँ मंथ को इसको भी सिलेक्ट करता हूँ, मंथ को, और इसको करता हूँ, इसको कर, सॉरी पूरा सिलेक्ट हो गया। इंसर्ट में आता हूँ, चार्ट्स लेता हूँ और फिर इसको सेलेक्ट करके इसको कुछ और कलर देता हूँ। जैसे मैंने इसको एक कलर दे दिया और यहाँ पे हम इसकी साइज को छोटा कर देते हैं। और इसको जो है हम यहाँ राइट क्लिक कर चेंज सीरीज चार्ट टाइप में लेते हैं और मैं इसको कॉलम चार्ट नहीं, इसको मैं बार चार्ट बना देता हूँ, ये वाला। उसके बाद फिर वहाँ सिटी को सिलेक्ट करता हूँ, सिटी को यहाँ पे लिया और यहाँ पे हम्म, इसको मैं लाइन चार्ट लेता हूँ, लाइन विथ एरिया ये वाला। उसके बाद कोर्स को सिलेक्ट करता हूँ और इसको भी सिलेक्ट करके इंसर्ट, हम यहाँ से एक चार्ट ले लेते हैं और इसको हम ये लेते हैं ये चार्ट, और इसको भी छोटा करके यहाँ डालते हैं, ये सही।
और थोड़ा और बेटर दिखाने के लिए मैं इस पूरे को सेलेक्ट करता हूँ और इसमें मैं ये जो बॉर्डर है वो बॉर्डर लगाता हूँ। लेकिन थोड़ा चार्ट जो है ना उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा लीजिएगा, ठीक है। चार्ट को सटा के बॉर्डर दीजिएगा तो उसमें प्रॉब्लम होती है कि आपका चार्ट जो है सही से माने कट के आएगा पिक्चर पेस्ट से पिक्चर जब करेंगे तो, इसलिए हमने बोला कि थोड़ा सा हटके होना चाहिए। इसको थोड़ा सा छोटा कर दीजिए ताकि, और यहाँ भी बॉर्डर। अब थोड़ा सा बेटर दिखने के लिए पेज लेआउट में जाता हूँ, ग्रिड लाइन को हटा देता हूँ। ग्रिड लाइन हट गई। अब प्रॉब्लम ये है कि मुझे इसको यहाँ लुकअप वन पे मैं यहाँ एक यहाँ भी ग्रिड लाइन हटा देता हूँ मैं, और मैं यहाँ पे आ, कलर कर देता हूँ, और यहाँ पे हमने लिखा सेलेक्ट, और सेलेक्ट के जगह पे यहाँ हम ड्रॉप डाउन लगाते हैं जो कि data मेनू बार के अंदर data वैलिडेशन में होता है। data वैलिडेशन में क्लिक करेंगे तो यहाँ लिस्ट आता है। अब यहाँ पे मैं दे देता हूँ जो भी चार्ट्स हैं हमारे, जैसे हमारे चार्ट है सेल्स ऑफिसर वाइज, कॉमा हमारे चार्ट है सिटी वाइज, हमारे चार्ट है नेम वाइज, नहीं नेम तो है सिटी वाइज, मंथ वाइज, और हमारे चा, चार्ट है कोर्स वाइज, हमारा data कोर्स वाइज। तो यहाँ ड्रॉप डाउन आ गया। अब मैं डे data वन में जाता हूँ, सेल्स है, सेल्स के जगह पे सेल्स बाय मैं लिख देता हूँ सेल्स ऑफिसर्स, यहाँ पे सेल्स बाय सिटी। अब क्वेश्चन है कि मैं चाहता हूँ कि इन सबों को यहाँ लुकअप करना, पर प्रॉब्लम ये है कि मैं एक बार में सब कुछ लुकअप नहीं करना चाहता। मैं लुकअप करना चाहता हूँ वन बाय वन, कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँ एसओ को या सिटी को, तो उसी हिसाब से यहाँ उठ के आने चाहिए। तो उस केस में हम पूरे को सिलेक्ट करते हैं, पहले कॉपी करते हैं एक बार वन टाइम, और यहाँ पे आके हम होम में paste as a picture link, यहाँ दिख रहा है paste as a picture link कर देते हैं। अब किसी भी पेस्ट पेस्ट एरिया को paste as a picture link करते हैं तो उसको जब सिलेक्ट करेंगे तो ऊपर जो आप देखेंगे उसका क्या आएगा, एड्रेस आता है। लेकिन एड्रेस तो काफी बड़ा है ना, चलिए इसको छोटा करते हैं। तो data मिसलेनियस क्लासेस के अंदर आपको मिसलेनियस फॉर्मूले क्लासेस के अंदर हमने डिफाइन नेम समझाया था कि किसी भी एरिया को एक शॉर्ट नेम दे सकते हैं। तो हमने फॉर्मूला बार पे गए, डिफाइन नेमिंग नेम पे गए, इसका नाम रख दिया मैंने एसओ, और इसको सिलेक्ट किया, इसका नाम रख दिया मैं डिफाइन नेम मंथ, और इसका नाम जो हमने रख दिया वो रख दिया define name city, already city ले ही लिया, और इसका नाम जो है हम रख देंगे कोर्स। तो चारों का नाम हमने रख दिया। मतलब अब लुकअप वन वाले शीट पे आऊंगा और मैं यहाँ सेलेक्ट इसको हटा के अगर मैं सेलेक्ट लिखता हूँ सिटी, एंटर प्रेस करता हूँ, एक मिनट, यहाँ सिटी डालता हूँ तो सिटी का लिस्ट आ जाता है। अगर मैं सिटी के जगह पे मैं यहाँ डालता हूँ एस ओ, तो एस ओ का रिजल्ट आ जाता है। मैं यहाँ डालता हूँ इक्वल कोर्स, तो कोर्स का आ जाता है। पर प्रॉब्लम ये है कि हमें ऊपर नहीं लिखना है, हमें इसके साथ लिंक करना है। बट यहाँ एक छोटी सी प्रॉब्लम है। अब मैं यहाँ इक्वल सम और मैनुअली सिटी सेलेक्ट करते हैं फॉर्मूला के अंदर, तो मुझे यहाँ उसका टोटल आ रहा है, लेकिन मैं सम और इस सिटी को लेता हूं तो इसका रिजल्ट जीरो आएगा। अब ऐसा क्यों, यहाँ समझाता हूं आपको। मैंने यहाँ पे 500 लिखा और इक्वल मैं सम ए वन कर दिया तो रिजल्ट आएगा 500। हालांकि ये फॉर्मूला मैंने आपको मिसलेनियस क्लास में समझाया था, जिसका था इनडायरेक्ट फॉर्मूला। लेकिन मैं बोलूं कि भाई ये जो ए वन हमने डायरेक्ट यहाँ लिखा है, ए वन मैं यहाँ ना लिख के मैं I one पे या जे वन पे मैंने ए वन लिख दिया हुआ है। तो मैं ये समझाना चाहता हूं कि ये जो ए वन है ये जे वन पे लिखा हुआ है, इसको कंसिडर कर ले, बट सम कंसिडर नहीं करेगा, क्योंकि सम समझता है कि जे वन पे डली गई ए वन फॉर्मूला टेक्स्ट है, ए बी सी डी है, वन टू थ्री है। तो इसी चीज को मुझे इनडायरेक्ट में समझाना होगा। इनडायरेक्ट, और हमने इसको सेलेक्ट किया तो इनडायरेक्ट सम को बोलेगा कि इस पे जो ए वन है वो ए वन टेक्स्ट नहीं, ए वन रेफरेंस है, जिसका वैल्यू 500 है और सम यहाँ 500 दे देगा। सेम उसी तरह से यहाँ जो हमने, अ, सी थ्री दिया इस पे सिटी लिखा हुआ है, तो इस सी थ्री को हमें इनडायरेक्ट फॉर्मूले के अंदर डालना होगा। तो इनडायरेक्ट का कंसेप्ट समझ में आ गया? किसी को डाउट इनडायरेक्ट के कंसेप्ट पे? रितेश जी को डाउट इसमें?
हाँ सर पुष्प सर पुष्पे आ, सर मैं आज पहली क्लास ज्वाइन की है तो मुझे आइडिया नहीं है पहले क्या हुआ है।
नहीं सर।
इसलिए तो मैंने रिपीट किया आपको पुष्पेंद्र जी,
अच्छा अच्छा।
ठीक है ना।
ओके।
कोई ज्यादा बड़ा क्लास में हम होम मेनू में आए हुए हैं। तो यहाँ इनडायरेक्ट फॉर्मूला वर्क कर रहा है। आपको समझ में आया गोपाल जी?
हाँ जी सर।
और रितेश जी आपको समझ में आया?
आ गया सर, आ गया।
अब प्रॉब्लम ये है कि मैं यहाँ डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं दे सकता, मतलब किसी भी चार्ट के अंदर, किसी भी पिक्चर के अंदर हम जो है कोई फॉर्मूला नहीं लगा सकते, फॉर्मूला नहीं एक्सेप्ट करेगा। ये जो चार्ट्स होते हैं या किसी ऑब्जेक्ट लिंक होता है, चाहे पिक्चर लिंक हो चाहे कोई भी ऑब्जेक्ट लिंक हो, वो दो चीजें लेते हैं। या तो सेल एड्रेस दीजिए जो इससे पहले सीट वन ए वन बी वन था, या दूसरा बोलते हैं कि हमें डिफाइन नेम दीजिए। जैसे कोर्स हमने दिया, course is the define name, लेकिन डिफाइन नेम कहता है कि मैं हर तरह का फॉर्मूला एक्सेप्ट कर लेता हूं। तो इनडायरेक्ट वाला फॉर्मूला जो है डिफाइन नेम में, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक, एक लिख देता हूँ एस एच, ऐसे एस एच कर दिया और इसके अंदर हमने कर दिया इनडायरेक्ट और इसके अंदर हमने सी थ्री को सिलेक्ट कर लिया, सिंपल एंड ओके। अब यहाँ कोर्स के जगह पे मैं कर दूंगा एस एच, एस एच था ना, हाँ एस एच आ गया। मतलब जैसे मैं यहाँ पे लिखूंगा एस ओ, data चेंज हो गया। तो एस ओ लिखते क्या हुआ, ए आई आपको एस एच नाम का जो नेम था उसमें चला गया। ये data पहले से है, इसको डिलीट कर देता हूँ। हाँ, एस एच नाम का जो नेम था वहां चला गया। एस एच क्या करा, इनडायरेक्ट के थ्रू इस एस ओ को, इस जो एस ओ नेम है उसको डाइवर्ट। तो एस एच एक तरह से इंटरप्रेटर, एक ट्रांसलेटर का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है? ट्रांसलेटर का, ठीक है,
ओके।
और जिससे हमारा एक अच्छा हो जाता है। तो इसका यूज हम बहुत सारे डैशबोर्ड में करते हैं जहां पे हमें इसकी जरूरत पड़ती है, जहां पे मुझे पूरा का पूरा रिपोर्ट नहीं, वन बाय वन या दो चीज को कंपेयर करना हुआ, उस केस में इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब दूसरा एग्जाम्पल पे बढ़ते हैं। दूसरा एग्जाम्पल में data है। अब मान लीजिए इसमें नेम लिख देते हैं, यहाँ पे लिखता हूँ पुनीत, रवि, करण, मोहन, उदय और इंदर। ये मान लीजिए नेम है। अब पिक्चर लुकअप टू पे मैं यहाँ पे आईडी डालना चाहता हूँ, यहाँ पे कि आईडी नंबर वन और ये रहा हमारा नेम। तो नेम तो आसानी से आ जाएगा ना। हम यहाँ पे वी लुकअप लगाएंगे, वी लुकअप में इस वन को सिलेक्ट करेंगे और हम data पे जाएंगे और हम data को वन टू थ्री कर देंगे, यहाँ थ्री कॉमा जीरो। तो वी लुकअप क्या करेगा कि इस आईडी पे लुकअप कर देगा। अच्छा, वी लुकअप सबको आता है, किसी को वी लुकअप नहीं आता है?
नहीं आता सर मुझे।
देखिए वी लुकअप क्या करता है कि जैसे मुझे आईडी के अगेंस्ट में नेम चाहिए। अब आईडी data में कहीं भी हो सकता है ना इस कॉलम में, ठीक है ना?
हम्म।
तो इसके बिहाफ पे मुझे इसका नेम लुकअप करना है, मुझे ढूंढ के लाना है। तो उस केस के लिए वी लुकअप यूज़ करते हैं। यहाँ हम लगाएँगे वी लुकअप का फॉर्मूला, हम सेलेक्ट करेंगे लुकअप वैल्यू, फिर टेबल में आएँगे, यहाँ हम जाएँगे data टू में और अपना data पूरा सेलेक्ट कर लेंगे आईडी से, फिर कॉमा टू एंड थ्री, क्योंकि वन टू थ्री, क्योंकि आपका नेम तीसरे कॉलम में है ना, तो तीसरा नंबर कॉलम और ज़ीरो कर देते हैं एग्जैक्ट मैच के लिए, क्योंकि Excel में फॉल्स इक्वल टू ज़ीरो होता है।
हम्म।
एंटर प्रेस करेंगे तो ये नेम आएगा। अब जैसे मैं यहाँ पे वन की जगह पे टू करूँगा तो दो का पुनीत नेम आ जाएगा, तीन करूँगा तीन का पुनीत आ जाएगा, चार चार का नाम आ गया, पाँच करूँगा पाँच का नाम आ गया। तो जो भी नंबर डालूँगा उसका नाम यहाँ दिख जाएगा। लेकिन चैलेंजिंग है फोटो लाना, क्योंकि वी लुकअप फॉर्मूला आसानी से आपको नेम दे दिया, but V lookup formula photo नहीं देगा। मैं इसमें अगर कॉलम नंबर टू कर दूं, टू क्यों किया, क्योंकि कॉलम नंबर टू में बी कॉलम में फोटो है हमारा, तो जीरो आएगा, फोटो नहीं आएगा, समझे? तो इसके लिए क्या करें, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा तिग्रम करना होगा। अब तिग्रम क्या करना होगा जानिए। सबसे पहले आ, मेरा पास मान लीजिए कि आ, मैं यहाँ मैच का फॉर्मूला लगाता हूँ कि वन का मैच फॉर्मूला समझते हैं। इसके लिए एक और फॉर्मूला समझना होगा, मैच। मैच फॉर्मूला का काम है कि इस वन को इस कॉलम में, इस कॉलम ए में ढूंढ के बताएगा है या नहीं। अगर होगा तो कितने नंबर रो पे है वो ढूंढ के देगा। तो हमने लुक, लुकअप वैल्यू मतलब किसको लुकअप करना है, तो वन को, और लुकअप एरे में हमने सेलेक्ट कर लिया आईडी को, और कॉमा कर दिया जीरो। एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए दो दे दिया, ठीक है, क्या दे दिया, दो दे दिया ना, दो नंबर रो में है।
हम्म।
अगर मैं मान लीजिए दो नंबर आईडी ढूंढता हूं तो तीन नंबर रो में है ना, यहाँ पे इसका रो नंबर दे दिया।
हम्म।
फिर मैं मैं जानता हूं कि बी कॉलम में फोटो है हमारा, तो बी के साथ कॉन्केट कर दिया हमने इसका थ्री, तो बी थ्री हो गया ना सर।
हम्म।
लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम बिटवीन शीट कर रहे हैं, क्योंकि आ, हम लुकअप यहाँ करना चाहते हैं और data यहाँ है, तो बी थ्री करेंगे तो इसी का बी थ्री उठा लेगा ये वाला।
हम्म।
लेकिन मुझे बीच में data शीट का चाहिए ना। तो जब आप कोई लिंक करते हैं, जैसे मैंने इसको मैंने लिंक किया इस data शीट से, तो आप देखेंगे कि इस तरह का लिंक बनता है ना, इस तरह का एड्रेस बनता है ना सर।
हम्म।
तो हम इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ data में ये देखिए हमारे पास बी के जगह पे पूरा पेस्ट कर देते हैं। हमने क्या कर दिया, कि data टू स्लैश बी और सिंगल टू कॉमा बी है, दोनों को पेश कर दिया तो कुछ इस तरह से बी थ्री बन के आ गया। क्या बन के आ गया? बी थ्री अब इसी, अब अब इसको थोड़ा कंबाइन करते हैं और यहाँ हमने कॉपी किया, यहाँ पे हम एच टू के जगह पे पेस्ट कर देते हैं तो कंबाइन हो गया, इकट्ठा इकट्ठा लगा दिए। बट जी थ्री यहाँ पे जी थ्री नहीं होना चाहिए, ये जी थ्री होना चाहिए हमारा पिक्चर लुकअप का सी थ्री। फिर हमें सबको फ्रीज करना है क्योंकि फ्रीज नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो सी थ्री को फ्रीज किया, दोनों तरफ डॉलर लगा के इसके लिए शॉर्टकट एफ फोर प्रेस कर सकते हैं। अब इसको हमें इनडायरेक्ट के अंदर रखना है। तो मैं एक डिफाइन नेम पे जाता हूँ क्योंकि फॉर्मूला तो पिक्चर लेगा नहीं, इसलिए डिफाइन नेम पे जाता हूँ, इसका नाम देता हूँ फोटो और यहाँ पे लगाता हूँ फॉर्मूला इक्वल करके इनडायरेक्ट, और इनडायरेक्ट के अंदर हम सॉरी इनडायरेक्ट ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज करके वो फॉर्मूला पेश कर दिया। मतलब अब मैं किसी एक फोटो को कॉपी करूंगा, सीट इस पे लुकअप सीट पे ले जाऊंगा और यहाँ मैं करूंगा पिक्चर लुकअप, और पिक्चर लुकअप में इसको सिलेक्ट किए, इसको ड्रैग करता हूँ आगे की तरफ, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, और यहाँ data टू के जगह पे मुझे कर देना है फोटो। अब देखिए मैं यहाँ दो नंबर लिखूंगा तो दो नंबर फोटो आ गया, तीन नंबर लिखूंगा तीन नंबर, चार नंबर लिखूंगा चार नंबर। अब data शीट में इस तरह से पिक्चर्स जो है बढ़ते जाएंगे और आप उसको लुकअप करते जाएंगे। समझ गए?
हम्म।
कोई दिक्कत है? अब यहाँ पे एक दिक्कत आ गया कि सेवन नंबर ढूंढूंगा तो फोटो चेंज नहीं आएगा, क्योंकि फोटो पुराना फोटो दिखाएगा आपको, फोटो चेंज नहीं होगा। तो आगे ही क्लासेस में जब हम इस एरर फॉर्मूले और बाकी फॉर्मूले जान जाएंगे तो इसका हम इस्तेमाल, इसका हम क्या बोलते हैं, सोल्यूशन निकाल लेंगे। ठीक है सर? या रितेश जी, पुष्पेंद्र जी आप जानते हैं तो इसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं कि अगर आ, नंबर एग्जिस्ट ना करे तो उसके जगह पे नो फोटो आए या ब्लैंक आ जाए, कुछ ऐसा है। ठीक है?
हम्म।
तो ये काम कैसे कर रहा है एक बार और समझ लेते हैं इसकी वर्किंग प्रोसेस को। जैसे मैं यहाँ वन डालता हूँ तो सबसे पहले मैच फॉर्मूला वर्क करता है। मैच फॉर्मूला इसका जो है नंबर टू का क्या निकाल के देता है, रो नंबर। फिर कॉन्केटानेट वाली एंड परसेंट मैंने बताया था कॉन्केट करना, कॉन्केटानेट जो है इनको जोड़ के मैच रिजल्ट जोड़ के एक एड्रेस बना देता है। क्या बना देता है? एड्रेस कि data बी टू। तो जितना भी आईडी नंबर डलेगा उस सबके हिसाब से यहाँ अपने आप को चेंज कर देगा। और फिर अब प्रॉब्लम यह है कि डायरेक्ट हम इस पे नहीं डाल सकते, पिक्चर पे। तो इसलिए हमने क्या किया, एक डिफाइन नेम बनाया, ठीक है, और इस डिफाइन नेम में फोटो नाम का, इस डिफाइन नेम में सेम फॉर्मूला को हमने क्या कर दिया, इनडायरेक्ट के अंदर डाल दिया, ठीक है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, इसलिए कल की क्लास इसकी जो वीडियोज हमने आपको भेजे थे ताकि आप एक बार देख लें फिर समझ लें। अब ये फाइल मैं आपको भेज रहा हूँ, इसकी अच्छे से आप प्रैक्टिस करें। पहले जो चीज़ें मैंने बनाई हुई है इस फाइल को एक कॉपी कर लें और जो चीज़ें मैंने बनाई हुई है उसको डिलीट कर दें, दोबारा से चीज़ें बनाएं और दोबारा से फॉर्मूला लगाएं, फिर दोनों को कंपेयर करें कि दोनों आपस में मैच करती है कि नहीं।